Hello friends, welcome to the Study Hunts YouTube channel. दोस्तों, अगर अभी तक आपने study Hunts को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमें Subscribe कर लीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो और अपडेट्स आपको मिलते रहें। दोस्तों 10 और 11 फरवरी 2024 को देश और राज्यों से कौन-कौन सी ऐसी बड़ी खबरें आई जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है, चलिए एक बार देख लेते हैं। जो पहली खबर है दोस्तों वो है एफिल टावर से हुआ यूपीआई का लॉन्च। बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर है दोस्तों, ये आपसे एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। हाल ही में यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यूपीआई, इसका फुल फॉर्म है, आपसे ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, को औपचारिक रूप से पेरिस फ्रांस में प्रतिष्ठित एफिल टावर में भारत के गणतंत्र दिवस समारोह के समय लॉन्च किया गया था। एनपीसीआई की सहायक कंपनी एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स और फ्रांस की लाइरा कलेक्ट के बीच साझेदारी से फ्रांस तथा यूरोप में यूपीआई शुरू करने के लिए एक समझौता हुआ है। इंपॉर्टेंट खबर है दोस्तों ये आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट दोस्तों, भारत रत्न एक वर्ष में तीन लोग को ही मिल सकता है। तो फिर एक सवाल आता है कि सरकार ने 2024 में पाँच लोग को एक साथ भारत रत्न देने की घोषणा कैसे कर दी? तो आपको दोस्तों याद रखना है कि सम्मान की घोषणा होना अलग बात है और मिलना अलग। या तो सरकार नियम में संशोधन करे जो अब मुमकिन नहीं है, इसलिए सरकार 2024 और 2025 दोनों वर्षों में तीन और दो या दो या तीन करके सम्मान दिया जाएगा। मतलब तीन 2024 में, 2025 में दो या 2024 में दो, 2025 में तीन, ये कैसे भी हो सकता है। इस क्रम में सर, सरकार घोषणा करी है और भारत रत्न देगी। टोटल पाँच लोग को दिया जाना है इस साल भारत रत्न दो ईयर के लिए। नेक्स्ट और लास्ट खबर है दोस्तों, पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि 11 फरवरी को मनाई जा रही है। दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ Share करिए और लाइक करिए। जय हिंद, जय भारत।